So hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो ये है day six of motivational challenge video. And sorry guys कि कल मेरी वीडियोस नहीं आ पाई कुछ इश्यूज़ की वजह से, टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से, बट या अब डेली मेरी वीडियोस आएंगी। तो फर्स्ट कोट है, you should never regret anything in life, if it's good it's wonderful, if it's bad it's experience. देखो, आपको कभी अपने लाइफ में किसी चीज़ का रिग्रेट नहीं करना है, ये बात आप हमेशा ध्यान रखना। अगर कुछ बुरा हुआ है तो ठीक है, उससे हमको एक्सपीरियंस मिल गया। जैसे कि अगर हमारा नंबर कम आ गया है तो उससे हमें एक्सपीरियंस मिला है, सीख मिले कि हाँ ठीक है, यहाँ पे मेरा नंबर कम हो रहा है, मुझे इस सब्जेक्ट में मेहनत करनी मेहनत करनी है और ठीक है फिर बाद में अच्छा नंबर आ जाएगा। बट अगर कुछ अच्छा हुआ तो वो तो बहुत अच्छी चीज़ है कि हाँ ठीक है, मेरा अच्छा नंबर आया तो बहुत अच्छी बात है। अगर ख़राब आ गया तो मुझे कुछ एक्सपीरियंस तो मिला है ना। तो आप उस एक्सपीरियंस को लेके हार्डवर्क करो तो आप ज़रूर सक्सेस को अचीव कर पाओगे। ये मत सोचो कि नहीं मैं फेल हो गया, मैं फेलियर हो गया। ये बात मैं अपने हर वीडियो में बोलती हूँ कि आपको ये नहीं सोचना है कि मैं फेल हो गया, मैं फेलियर हूँ, ये नहीं सोचना है। कहाँ मैं गलती कर रहा हूँ वो आपको देखना है और गिव अप कभी नहीं करना है। ऑलवेज रिमेंबर that कि आपको कभी गिव अप नहीं करना है और हार्ड वर्क हमेशा करना है। तो सेकंड कोट है, if you work on something a little bit every day you end up with something that is massive. होता है ना, सब लोग कहते हैं कि कंसिस्टेंसी मेंटेन करो, तो आप हमेशा जब कंसिस्टेंसी मेंटेन करोगे तो इससे आपका फ़ायदा क्या होगा कि आप किसी दिन अगर बीमार पड़ गए तो उस उस दिन का थोड़ा सा आपका बचा रहेगा सिलेबस, तो आप अगले दिन थोड़ा सा मेहनत करके उसको कंप्लीट कर सकते हो। और थोड़ा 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 सही तो ज़्यादा चीज़ बनती है। तो वही ये कोट समझा रहा है कि आपको रोज़ थोड़ा थोड़ा हार्ड वर्क करना है, रोज़ थोड़ा थोड़ा हार्ड वर्क करना है, और अब जब आप अपने एग्ज़ाम दोगे तो आप आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, बहुत मैसिव अमाउंट ऑफ रिजल्ट मिलेगा। आप अपने हार्डवर्क से सेटिस्फाई हो जाओगे। ये हर हर लोगों के लिए, लाइक बोर्ड एग्ज़ाम के जो बच्चे हैं या फिर नाइन टेंथ के जो बच्चे हैं या फिर जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए भी है कि कंसिस्टेंसी मेंटेन करो। किसी भी चीज़ को, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को अगर आपको क्लियर करना है, जैसे चाहे चाहे नीट हो गया, जेई हो गया, कोई भी एग्ज़ाम हो गया, यूपीएससी हो गया, आपको हमेशा ये चीज़ रिमाइंड अपने दिमाग में करनी है कि कंसिस्टेंसी मुझे मेंटेन करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई भी सिचुएशन में, तभी आपको एग्ज़ाम क्लियर कर पाओगे। ये बात हमेशा याद रखना है। हर टॉपर यही कहता है कि कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। कंसिस्टेंसी अगर है तो आप क्लियर कर पाओगे, नहीं है तो नहीं कर पाओगे। हम हमेशा ना टॉपर की वीडियो देखते हैं कि क्या वो ऐसा कर दिया कि वो टॉपर बन गया, कंसिस्टेंसी वो मेंटेन किया है इसीलिए वो टॉपर बन पाया है। तो ये चीज़ आपको हमेशा अपने माइंड में रखनी है कि मुझे कंसिस्टेंसी मेंटेन करना है, हार्ड वर्क करना है और अपने आप को कभी फेलियर नहीं महसूस करना है, कभी गिव अप नहीं करना है। तो आप ज़रूर जो आपका एम है, जो आपका गोल है, वहाँ तक आप ज़रूर पहुँच पाओगे।
तो थर्ड क्वोट है, trust yourself, you can do this. हमेशा अपने पे विश्वास रखो कि आप वो चीज़ कर सकते हो जो आप चाहते हो। बस आपको कंसिस्टेंसी, मेहनत की ज़रूरत है, सेल्फ बिलीव की ज़रूरत है। जब तक सेल्फ बिलीव नहीं होगा ना, आप कोई काम नहीं कर पाओगे कर पाओगे। जैसे कि साइंटिस्ट है तो उन्हें लगता है पहले कि नहीं हम मून, मून पे नहीं जा पाएंगे, तो कैसे आज वो जा पाते, कहाँ कैसे वहाँ तक पहुँच पाते। तो उन्होंने सेल्फ बिलीव रखा, ट्रस्ट रखा, तभी वो यहाँ वहाँ तक पहुँच पाए और वो सन तक भी पहुँच पाएंगे अगर वो ट्रस्ट अपने पे रखेंगे। तो आप भी अपने पे अगर ट्रस्ट रखोगे तो आप बहुत आगे तक बढ़ सकते हो। आप सोचते हो ना कि इलॉन मस्क कैसे इतना आगे बढ़ गए हैं, एल्बर्ट आइंस्टाइन कित-, कितने अच्छे साइंटिस्ट थे, कैसे? ट्रस्ट के वजह से। आपके पास सब कुछ है लेकिन आपके पास अगर सेल्फ बिलीव नहीं है, ट्रस्ट नहीं है, तो आप नहीं अचीव कर पाओगे कोई चीज़। टॉपर भी अपने ऊपर ट्रस्ट रखता है, चाहे कितनी भी अनफेवरेबल कंडीशन आ जाए। तो ये बात हमेशा अपने माइंड में रखना। और ये सारे Quotes मैं जितने डेज़ का बना रही हूँ ना, इन सबको पेस्ट कर लो आप अपने दीवार पे, ताकि वो बार बार आपके दिमाग में रिमाइंड होता रहे और आप अच्छे से पढ़ पाओ। देखो मैं मोटिवेट कर दूंगी आपको, पर अपने आप से भी आपको मोटिवेट होना पड़ेगा। ये बात हम।